Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, इस साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। अगर DIGESTIVE HEALTH को इंप्रूव करना है तो देर आर सर्टेन चेंजेस जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको I mean करना चाहिए। अगर आप ये चेंजेस करते हैं तो आपके डाइजेस्टिव जो सिस्टम का जो वर्किंग है या उसकी हेल्थ है वो डेफिनेटली इंप्रूव होगी। अगर हम 2021 की स्टडीज को देखें जो अमेरिकन सोसाइटी ऑफ न्यूट्रिशन ने पब्लिश की, what they said was that world over particularly developed countries जो फाइबर का इंटेक है वो कम है। अगर हम फाइबर को ध्यान से देखें तो फाइबर वास्तव में एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है जो आपके इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब नहीं कर सकती और डाइजेस्ट नहीं करती। जब आप फाइबर लेते हैं तो बहुत सारे एडवांटेजेस आपको मिलते हैं, और अगर आप फाइबर कम मात्रा में लेते हैं तो बहुत सारी हेल्थ की प्रॉब्लम्स आती हैं, पर्टिकुलरली जो हार्ट की प्रॉब्लम्स हैं उनके आने का डर रहता है। इसके अलावा बहुत सारे हेल्थ के इश्यूज आने का डर रहता है। इसलिए जो डाइटरी गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करिए, इन द सेंस कि पुरुषों के लिए 38 ग्राम रोज फाइबर चाहिए और महिलाओं को 25 ग्राम्स। अगर आप ज्यादा टॉलरेट करते हैं, ज्यादा खाते हैं, it's all the better. It is not that के अमाउंट इंपॉर्टेंट है, अमाउंट के अलावा उसकी क्वालिटी इक्वली इंपॉर्टेंट है। जो आप सॉल्युबल फाइबर खाते हैं, जो फाइबर में सॉल्युबल पार्ट होते हैं, वो आपके प्रीबायोटिक जैसा काम करते हैं और जो गुड बैक्टीरिया इंटेस्टीन में होते हैं उनको फीड करते हैं, उनकी ग्रोथ को इंप्रूव करते हैं। ऐसे ही जो सॉल्युबल जो फाइबर होता है वो जेल के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है इंटेस्टीन में और बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स देता है। इन द सेंस कि कोलेस्ट्रॉल को नीचे करता है, इंटेस्टीन के मूवमेंट को रेगुलेट करता है और ब्लड शुगर को ऑप्टिमाइज करता है। नाउ जब भी आप फाइबर को बढ़ाते हैं तो कुछ चीजों को ध्यान से देखने की जरूरत है। इन द सेंस कि जब आपने फाइबर बढ़ाया तो आप अपने डाइटरी पैटर्न को ध्यान से देखिए। आप देखिए कि आपने फाइबर बढ़ाया तो इंटेस्टीन कैसा फील कर रही है, और आपके जो भी ऑब्जर्वेशन है उसके हिसाब से, जैसा मैंने पिछले वीडियो में कहा कि जो फूड जर्नल आप मेंटेन करते हैं उसको एक बार वॉच करके देखिए कि आपने फाइबर बढ़ाया तो आपको क्या सिम्टम्स आए, क्या दिक्कत हुई या क्या इंप्रूवमेंट आया। आपको अपना जो वाटर इंटेक है उसी के उसमें बढ़ाने की जरूरत है। तो फाइबर बढ़ाया, वाटर इंटेक बढ़ाया, अपने सिम्टम्स को वॉच करिए। अगर आपको लगता है कि फाइबर बढ़ाने से कुछ साइड इफेक्ट आ रहे हैं तो जस्ट वॉच। ऐसा माना जाता है कि जो फाइबर बढ़ाने से जो कुछ प्रॉब्लम्स या कुछ साइड इफेक्ट जैसे दिखाई देते हैं, धीरे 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 वो जो साइड इफेक्ट्स हैं वो अपने आप ही डिसअपियर होने लगते हैं इन अ वीक्स टाइम, और आपकी जो बॉडी है फाइबर को एडजस्ट करना चालू कर देती है। नाउ जहां तक फाइबर का सवाल है, आपको अपना जो खाना है उसमें फाइबर रिच फूड्स को जरूर बढ़ाने की, जरूर इंक्लूड करने की जरूरत है। नाउ प्लांट बेस्ड जो सोर्सेज हैं they are the best ones, in the sense कि जो फ्रूट्स आप खाते हैं उसमें आपको फाइबर मिलता है, वेजिटेबल्स आप खाते हैं उसमें आपको फाइबर मिलता है, नट्स आप खाते हैं उसमें आपको फाइबर मिलता है, जो बीन्स या होल ग्रेन्स आप खाते हैं उसमें फाइबर की अमाउंट आपको एडिक्वेट मिलती है, इनको जरूर इंक्लूड करिए। ये जो I mean खाने हैं या इस तरह की चीजें हैं जो मैंने आपके सामने रखी, ये बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स आपको देती हैं एंड उसको आपको धीरे-धीरे अमाउंट को बढ़ाने की जरूरत है ताकि उसका एडवांटेज आपको मिल सके। नाउ जो फर्मेंटेड फूड का सवाल है, फर्मेंटेड फूड को आपकी डाइट में जरूर कहीं ना कहीं स्पेस मिलना चाहिए। इन द सेंस कि जब आप फर्मेंटेड फूड लेते हैं तो वास्तव में आपकी जो बैक्टीरिया है उनको जरूर यूटिलाइज करती है और प्रीबायोटिक के साथ मिलके वास्तव में आपका जो गट माइक्रोबायोम है और स्ट्रांग होता चलता चला जाता है और इससे आपकी गट की जो परफॉर्मेंस है, गट की जो इम्यूनिटी है और गट की जो हेल्थ है वो इंप्रूव होती है। साइंटिफिक स्टडीज को माने तो ये कहते हैं कि आपको रोज एक से दो टेबल स्पून फुल फर्मेंटेड फूड जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। जो फर्मेंटेड फूड है वो आपको कहां से मिलेगा? आपको योगर्ट से मिलेगा, यानी आपको दही इस्तेमाल करना चाहिए। किमची से मिलेगा। ये इस तरह का फर्मेंटेड फूड है जो अवेलेबल होता है, आपको यूज करना चाहिए। मिसो सूप है, सॉरक्रेट है, टेम्पे है, ये इस तरह की चीजें हैं जो फर्मेंटेड फूड की कैटेगरी में आती हैं और जहां भी पॉसिबिलिटी है आपको अपने डाइट में इसको जरूर इंक्लूड करना चाहिए। नाउ खाना खाने के बाद टहलना हमेशा रिकमेंडेड है। जो पोस्ट मील वॉक है, सभी साइंटिफिक स्टडीज कहती हैं कि आपकी गट की हेल्थ और digestion के लिए ये हेल्प करता है। इन द सेंस कि अगर आप कभी भी टहलते हैं दिन में, इट इज इमटेरियल, खाना खाने के पहले, बाद, सवेरे, शाम, ये ओवरऑल हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है एंड आपको हेल्प करता है। ये बात बिल्कुल सही है कि एक्सरसाइज आपका जो digestion है उसको हर फॉर्म में सपोर्ट करती है, लेकिन एक मेटा एनालिसिस है of the research, what it says कि जो एक्सरसाइज और गैस्ट्रिक एम्प्टाइंग, यानी एक्सरसाइज और खाने का खाने की थैली से आगे बढ़ना, ये वास्तव में आप कितना टाइम एक्सरसाइज करते हैं और आपकी इंटेंसिटी कहती है, कितनी तेजी एक्सरसाइज करते हैं, उस पर डिपेंडेंट है। लेकिन खाना खाने के बाद जो आप वॉक करते हैं उसके लिए रिकमेंडेशन ये है कि बहुत ज्यादा ऐसा घंटे भर टहलने की जरूरत नहीं है। Short time period, that means ten to fifteen minutes in lower intensity, slow walk करने की जरूरत है। ये जो है short time period and lower intensity वास्तव में आपका जो प्रॉपर digestion है उसको सपोर्ट करने की ताकत रखती है। नाउ आपको रोज कुछ ना कुछ रिलैक्सिंग थिंग आपको करना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल साइंस मान के चलती है कि स्ट्रेस का जहां तक सवाल है, ये आपकी इंटेस्टाइन की जो स्पीड है या इसकी मोटिलिटी है उसको नेगेटिवली अफेक्ट करती है। आपको स्ट्रेस ज्यादा होगी, इंटेस्टाइन की जो स्पीड है वो कम हो जाएगी। आपकी जो बॉडी है उसकी जो एबिलिटी है जो वेस्ट प्रोडक्ट को आगे बढ़ाने के, वो हमेशा नीचे की तरफ आएगी। ये बात बिल्कुल सही है कि स्ट्रेस को आप किसी भी तरह अपनी लाइफ से पूरी तरह से अलग तो नहीं कर सकते, ये किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स ऐसी हैं, इनको आप इस्तेमाल करें तो उनसे बेनिफिट जरूर होगा। आप मेडिटेशन करें, बेनिफिट होगा।
आप योगा करें, आपको बेनिफिट होगा। कोई भी आप पेट अगर पालते हैं, in playing with pet for a short time, ये आपको हेल्प करता है। ऐसे ही आप अपने फ्रेंड से कम्युनिकेट करते हैं, चाहे डायरेक्टली बैठे हैं, आई मीन सोशल इंटरेक्शन करें, फोन पर बात करें, जो कम्युनिकेशन विद फ्रेंड्स है वो हमेशा आपको हेल्प करता है। ना रोज आपको कम से कम कुछ इस तरह की चीजें जरूर खानी चाहिए जो प्लांट बेस्ड जो है ना प्रोटीन की कैटेगरी में आती हैं या प्लांट बेस्ड फूड की कैटेगरी में आती हैं। वास्तव में ऐसा माना जाता है कि एक हफ्ते के अंदर आपको अलग-अलग वैरायटीज इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप बहुत डाइवर्स वैरायटी आप प्लांट फूड इस्तेमाल करते हैं तो आपका ओवरऑल न्यूट्रिशन इंप्रूव करता है। ये आपके गट का जो बैलेंस है उसको इंप्रूव करके चलता है। तो इसलिए खुली आंख से देखिए कि आपको डाइवर्सिटी मेंटेन करने की जरूरत है। अगर आप एक ही चीज रोज रोज खाते हैं कि आप रोज आलू की सब्जी खाते हैं तो प्रॉब्लम है। आप रोज आदत आपको पड़े हुए कि रोज मैं बैगन खाता ही खाता हूं तो प्रॉब्लम है। In a week's time approximately 30 अलग अलग प्लांट फ्रूट फूड्स आपको इस्तेमाल करना चाहिए। इसका मतलब यह है कि वेरिएशन चाहिए ताकि जो प्लांट फूड्स हैं वो वेरिएट होते चले जाएं। और जब आप इतना सब करेंगे तो आप देखेंगे कि उसका जो एक, अ, रिजल्ट है वो आपके पैरामीटर्स पर दिखाई देना चालू हो जाएगा। आप ये सब digestion को इंप्रूव करने के लिए करें और आप देखेंगे कि उसको रिजल्ट देखेंगे। आप देखेंगे कि आपके पैरामीटर्स इंप्रूव होंगे, आपकी ब्लड शुगर ज्यादा स्टेबलाइज हो जाएगी, आपका सीरम कोलेस्ट्रॉल का लेवल स्टेबलाइज होने लगेगा। तो इसलिए DIGESTIVE HEALTH को आई मीन बेटर करने के लिए इन सब चीजों को आप इनकॉर्पोरेट करिए और फिर आप अपने पैरामीटर्स को वॉच करके देखिए। आप देखेंगे कि 10 दिन के अंदर पैरामीटर्स में फर्क होना दिखाई दे जाएगा। तो इसलिए DIGESTIVE HEALTH को बेटर करने के लिए ये जो रिकमेंडेशंस हैं, अगर आप समझते हैं कि इनको समझने में आपको मदद मिलती है तो जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.